जय हिंद मेरे दोस्तों, आज हम prashnavali 3.3 का एनसीईआरटी बुक 10th क्लास का प्रश्न क्रमांक 3 का तीसरा नंबर भाग को इस वीडियो के अंदर हम लोग आज सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न को हम कैसे हल करेंगे और एकदम आसान विधि में इस प्रश्न को हल करेंगे। और यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न को, आप वीडियो में लगातार बने रहेंगे। देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, एक क्रिकेट टीम के कोच ने 7 बल्ले तथा 6 गेंद अड़तीस सौ रुपया में खरीदी, ठीक है। बाद में उसने 3 बल्ले तथा 5 गेंद 1750 रुपया में खरीदी। प्रत्येक बल्ले और प्रत्येक गेंद का मूल्य इसमें हमको ज्ञात करना है। इसमें हमको ये जानना है कि बल्ले का कितना कीमत है, एक बल्ले का कीमत कितना है और एक गेंद का कीमत कितना है। जब तक हमको ये पता नहीं होगा तब तक कैसे पता चलेगा कि 7 बल्ले और 6 गेंद को अड़तीस सौ रुपया में हम खरीदे हैं। हो सकता है कि गेंद का दाम हमसे ज़्यादा ले लेगा या बल्ले का दाम हमसे ज़्यादा ले लेगा। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसको लिखना पड़ेगा, माना कि माना कि बल्ले की कीमत, बल्ले की कीमत एक्स रुपया मान लेते हैं, ठीक है, और गेंद, और गेंद की कीमत इसको क्या मान लेते हैं, वाई रुपया मान लेते हैं, ठीक है। जब इतना मान लेंगे तो अब हम क्या आएंगे, यहाँ पर प्रश्न से आते हैं, ठीक है, यहाँ चलेंगे और लिखेंगे अब क्या, प्रश्न से, ठीक है। तो कितना, 7 बल्ले कहा है तो लिखना पड़ेगा सात एक्स प्लस सिक्स गेंद है तो सिक्स वाई बराबर क्या होगा, यहाँ पर अड़तीस सौ हो गया। इसको समीकरण 1 मान लेंगे, ठीक है। इसी तरीका से क्या है कि 3 बल्ले तथा 5 गेंद, तो इसी से मान लेंगे तीन एक्स प्लस पाँच वाई बराबर क्या, सत्रह सौ पचास मान लेंगे, जो समीकरण 2 हो गया, ठीक। अब क्या करना है हमको यहाँ पर, अब बोला क्या कि एक बल्ले और एक गेंद का कीमत हमको यहाँ पर निकालना है, तो लिखना पड़ेगा क्या, समीकरण, समीकरण एक को हल करने पर, एक को हल करने पर, ठीक है। तो समीकरण एक से पहले आते हैं तो क्या होगा, सात एक्स प्लस सिक्स वाई बराबर क्या है, तो अड़तीस सौ। अब यहाँ पर लिखेंगे सात एक्स बराबर अड़तीस सौ और प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, हो जाएगा। तो अब क्या लिखेंगे यहाँ पर, एक्स बराबर अड़तीस सौ और माइनस सिक्स वाई बटे क्या हो जाएगा यहाँ पर सेवन, जो इक्वेशन क्या मान लेंगे हम इसको तीन मान लेंगे, ठीक है। अब जो ये समीकरण तीन का जो वैल्यू निकला है वो क्या करना है हमको समीकरण टू में रखना है, ठीक है, x के जगह रखना है, जिससे क्या होगा कि हमको x का या y का मान हमको आसानी से यहाँ से प्राप्त हो जाएगा। तो आइए यहाँ पर हम अब रखते हैं मान, लिखेंगे क्या, अब समीकरण, समीकरण टू में x का मान, x का मान रखने पर, ठीक है, तो इसमें रख लेते हैं। समीकरण टू हमको है three x plus five y equal क्या है सत्रह सौ पचास। तो अब यहाँ हम क्या करेंगे, x के जगह रखेंगे थ्री और ऐसे कोष्ट करेंगे तो क्या होगा यहाँ पर अड़तीस सौ माइनस सिक्स वाई अब बटे क्या होगा सेवन और यहाँ प्लस पाँच वाई बराबर क्या हो जाएगा यहाँ तो सत्रह सौ पचास, ठीक। अब हमको क्या करना है यहाँ पर इसको गुना करेंगे ये थ्री से, क्योंकि ये तो कटने वाला नहीं है, तो क्या होगा जीरो से जीरो ये हो गया, तीन अठे चौबीस का चार हासिल दो, नौ दो ग्यारह माइनस छत्रीस का अठारह वाई अब बटे क्या हो जाएगा सात और यहाँ हो गया प्लस पाँच वाई बराबर क्या होगा सत्रह सौ पचास। अब इसके नीचे नहीं कुछ तो एक हो गया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको, इसको हम यहाँ पर अब बटा पर का जोड़ करेंगे, ठीक है, यहाँ पर इसको बटा पर का जोड़ करेंगे तो बटा पर का जोड़ करेंगे, इसका एलसीएम कितना हो जाएगा तो सात हो गया, ठीक है। तो ये इतना ही हो जाएगा ग्यारह चार सौ और माइनस अठारह वाई और प्लस क्या हो गया यहाँ पर, यहाँ हो जाएगा सात पचे पैंतीस वाई और बराबर ये सत्रह सौ पचास। अब इसको हम क्या लिखेंगे, ऐसे ग्यारह चार सौ और इसको घटाएंगे, इसको घटाएंगे तो कितना होगा पैंतीस में से अठारह घटेगा तो सत्रह हो जाएगा, प्लस सत्रह वाई, ठीक है, बराबर इसको, इसको क्रॉस ऐसे गुना हो जाएगा तो जीरो सात पच्चीस पैंतीस का पाँच हासिल तीन, सात सत्ते उनचास और तीन पचास कान बावन का दो हासिल कितना पाँच, तो सात और पाँच कितना हो गया बारह, बारह दो सौ पचास हो गया। अब इसको क्या करेंगे यहाँ पर सत्रह वाई बराबर लिखेंगे तो लिखेंगे बारह दो सौ पचास और माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पर ग्यारह चार सौ, ठीक है, ग्यारह चार सौ। अब क्या करना पड़ेगा y बराबर तो बारह यहाँ पर दो सौ पचास में से क्या करेंगे ग्यारह चार सौ को घटाएंगे तो यहाँ जीरो हो गया, इसके बाद पाँच हो गया और यहाँ क्या हो जाएगा बारह में से आ-, चार गया तो आठ यहाँ कट गया तो क्या हो गया यहाँ पर आठ सौ पचास हो गया। और ये जो भागा में यहाँ जो गुना में जो सत्रह है ये क्या होगा बराबर के जो दाएं साइड आएगा तो भाग में यहाँ आ जाएगा तो क्या होगा सत्रह पचे पचासी, तो यहाँ पर पचास आ गया। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो y बराबर कितना हो गया हमको पचास हो गया। मतलब अगर देखा तो यहाँ पर गेंद का कीमत कितना रुपया पता चल गया, प्रत्येक गेंद का, एक गेंद का कीमत पचास रुपया पता चल गया। अब क्या करना है कि किसी भी समीकरण में हम y का मान रख लेंगे जिससे कि हमको बल्ले का दाम पता चल जाएगा। तो आइए यहाँ पर क्या करते हैं, समीकरण एक में ही हम यहाँ पर रख लेते हैं मान, तीन में ही रख लेते हैं, ठीक है। फिर लिखेंगे और लिखेंगे क्या, समीकरण, समीकरण तीन में, समीकरण तीन में y का, y का मान, y का मान रखने पर, ठीक है। तो x बराबर क्या होगा, यहाँ अड़तीस सौ माइनस सिक्स वाई बटे सेवन है। तो अब हम यहाँ क्या कर लेंगे, लिखेंगे क्या, अड़तीस सौ माइनस सिक्स गुने पचास बटा क्या होगा, सात। अब लिखेंगे क्या, यहाँ, यहाँ लिखेंगे अड़तीस सौ माइनस, इसको गुना करेंगे तो यहाँ तीन सौ हो जाएगा, बट्टे में क्या हो गया, सात। अब इसका क्या करेंगे, इसको घटाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पर पैंतीस सौ और बट्टे में क्या हो गया, सात, तो सात पचे क्या हो गया, पैंतीस, तो इस तरह से यहाँ पर पाँच सौ हो गया, ठीक है। तो आप यहाँ जान लेंगे कि एक बल्ले, ठीक है, बल्ला किसको माने थे, तो एक्स को माने थे। एक बल्ला का कीमत कितना हमको पता चल गया, पाँच सौ रुपया पता चल गया। और एक गेंद, ठीक है, एक गेंद का कीमत, गेंद किसको माने थे, वाई का, एक गेंद का कीमत कितना पता चल गया हमको, तो पचास रुपया हमको पता चल गया। तो दोस्तों आप लोग को यदि वीडियो अगर अच्छा लगा होगा और समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और जब तक देखेंगे जब तक कि आपको वीडियो ये समझ में नहीं आ जाता है। वैसे आप इस प्रश्न को क्या कर सकते हैं, तो स्क्रीनशॉट आसानी से आप इसको मार लेंगे, जिससे कि आपको बेहतरीन से बेहतरीन में समझ में आ ही जाएगा।